दोस्तों गूट मारिंग्ग कैसे आप लोग उमीद है अच्छे होंगे वीडियोगर है अच्छा लगए लाइक करें देखंगा को is sound हैं तो लेकिन में जो काम है पढ़ाई पर ही चलेगा बगलो फचीन शक्रकाराह आश्यक्त मेही है यह लेकिन जो है बहुत महात्पूर्ण वीडियो है जो लोग सभा है उससे अधिकतर कुस्चन जुड़े हुए है तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो पहला जो कुस्चन है कौन जनता द्वारा प्रत्य छुरूप से निर्वाचित सदन है तो लोग सभा है इसको चुनती है और यह भारती जनता का पर्देशन प्रतन निधितु करता है ठीक है अगला है नमबर तीन भारती सविधान के किस अनुछेद में लोग सभा के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है तो अनुछेद रिक्यासी है ठीक है लोक सभा की सद्धाव सद्धस्यों कि संख्या कितनी निर्धाइद की गई तो 500 निर्धाइद की गई और अधिक्तम इसमें कितने हैं तो पांसो बावंद अधिक्तम हो सकते हैं वरतमान में जो तो वह उम्बिला वर्तमान समय में लोक सभा के कितने सदिस्टों को राज सभा की राज की जनता सिध्य निर्वार्चित करते हैं तो पांत सो तीस सीटें हैं इनको ठीक है अगला च्छा नंबर है वरतमान लोक सभा में प्रत्यक राज के लिए अस्थानों का आवंटन आधारित है तो 1971 की जनगरना की आधार पर ये भी महुत पूर्ट पॉइंट है ये भी आधकना नमबर साथ भारत में सुतनता के बाद प्रथम आम चुनाओ कब संपन हुए तो 1952 संपन हुए थे नमबर आठ छेत्र फल के दर्श्टी से सबसे बड़ा लोगसभा निर्वाचन छेत्र कौन सा है तो लद्दाक है और सबसे छोटा जो लोगसभा छेत्र है तो चांदनी चौक है दिल्ली का ठीक है अगला है लोगसभा का चुनाओ लड़ने के लिए इच्छोग विक्त की नि यह 111 से अगला कि संधस्य प्रदेश में यह च्षेत्र में रोसार वाधी लोगसभा प्रतनिधित जो है निर्वाचित हो कर आते हैं तो दिल्ली से ठीक है अगला लोगसभा में प्रतनिध्ध जो है आधार पर राज तो पहले पर है उपी असी हैं दूसरे नमबर पर महार है 14 नमब्र आपातकाल के दौरान संसद लोगसभा का कारिकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती तो एक वर्स के लिए आपको आपकाल के बारे मताते हैं तो यह मैंने में पॉइंट था नोट कर दिया है इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा अनुच्छे 352 जो है तो राष्टी आपातकाल की गोशना करता है अप यह आपकाल तब लगता है जब किसी देश से युद्ध होता है या जो है लड़ाई होता है ठीक है और 19356 होता है राष्टपत्सासन यह कब लागू होता है तो आंतरिक विद्धु हो जैसे हो जाता है जैसे कि आप माली ज सब्सक्राइब होता है तो राष्टपत्सासन तब लगता है और अर्थिक आपातकाल तब होता है 1960 में जब जो है खादिसमस्या इसे देश में हो जाए ठीक है या बेरोजगारी फैल जाए या मुद्रा का और मुल्यन हो जाए उस इस्थित में लगता है चलिए अगला कु कि नंबर सोला लोक सब्स कादसहए अपना त्यागपत्र किसको देते हैं तो लोगसब्हाओ डहच को ही देते हैं लोग सब्स ऐसे होता है तेक sudah अगला है लोग सब्सक्राइव प्रतम घथक कि बीच कितने समझ से अधिक अंत्राल नहीं होना चाहिए ने गयप नहीं होना चाहिए तो 6 माह से अधिक 19 नमबर एक वर्स में लोकसभा के सामानिता कितने सत्र आयोजित किया जाते हैं तो 3 यानि कि वो 6-6 महिने का गयप हो गया लेकिन 3 सामानिता होते हैं अगला है 20 नमबर राष्टपत लोकसभा को कारेकाल पूरा करने के पूर भंग कर सकता है कब तो प्रधान मंत्री की सलाह पर ठीक है अगला है पॉइंट राज सभा की सदस होने की उम्र कितनी है तो 30 वर्से रखी गई अगला है किसे लोकसभा का अभिरच्छक कहा जाता है तो लोकसभा अध्यच को कहा जाता है 23 नमबर है लोकसभा के अध्यच को कौन चुनता है तो लोकसभा के सदस चुनते हैं यह मैंने आपको पहले ही बता रखा है नमबर 24 है अस्थाई लोकसभा अध्यच यानि I apply Kota 15 कि समाप्थ की जाती है तो तीन प्रकार से विघ्टन द्वारा सब्वारा अस्थ्वान द्वारा का बाद 26 लोग सब्था का विघटन कौन कर सकता हो तो राष्टपत करता है नमें 27 लोग सब्था का नेता कौन होता है तो कि तारांगी प्रसन पूछ जा सकते तो बीस प्रसनों की संख्या निदारिद की गई जो की पूछे जा सकते हैं कि अगला है लोक सभा में अनुसूचित जाती यूँम अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षार समुधार की किस अनुच्छेद में बंधित किया गया तो अनुछे 330 रखा गया है ओक है अग चलिए अगला है किस लोगसभा में निरवाचयत महिला सांसदों की सांसदों की सबसे ज्यादा जो है सबसे कम संख्या थी तो यह थी छठमी लोगसभा में यानि जो छठमी बार लोगसभा चुना हुए तब अगला है प्रथम लोगसभा की पहली बैठक कब आयोजी थी तो 13 माई 1922 को अगला है मंत्र परशद किसके प्रसाद पर्यंद कार करता है तो लोगसभा के ठीक है अगला है भारत में सून निकाल यानि जीरो हवर कब से शुरू हुआ तो 1962 से शुरू हुआ अगला है एक दल लोगसभा में विपच्छी दल होने का दावा करता है तो उसके पास न्यूनतम कितने सांसद होने चाहिए लोगसभा में पच्छपन होने चाहिए अगला है पॉ किये जरूर जो है या फिर सुनिए कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा ठीक है खाली वक्चोदी करने से कुछ ना होगा इसलिए पढ़ाई पर थोड़ा ध्यान दीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यवाद